नमस्कार दोस्तो आज हम जानेंगे बहरीन देश के बारे में बहरीन जम्बू दीव पर इस्थित एक देश है इसकी राजदानी मनामा है ये देश अरब जगत का हिस्सा है बहरीन उनीसो कातर में सवतंत्र हुआ और सम्वेदानिक राजदांत्र की अस्तापना हुई 1974 में National Assembly भंग हुई जो अब तक बहल नहीं हो पाई आज बहरीन की सरकार को एक समवेदानिक राजसाही माना जाता है इसमें देश का पर्मुक और कार्यकारी साखा का परदान मंतरी देश का राजा होता है 1990 में कुएत पर इराग के आकर्मन के बाद बहरीन संयुक्त राष्ट संका सदश्य बना बहरीन फारस की खाड़ी में साओधी अरब के पूरु में इस्थित है यह एक छोटा सा देश है जिसका चेतरपल 778 वर किलोमीटर है जो कई अलगलग दीपों में फैला हुआ है बहरीन की जनसंक्या 2016 की जनगन्ना के अनुसार लगबग 1425,000 के आसपास है और यहाँ जनसंक्या का घनतु 1831 परती वर किलोमीटर है बहरीन की GDP 149,000,000 डोलर है और परती व्यक्ति इंकम 51,956 डोलर है जो 20 में 13 अस्थान पर आती है बहरीन देश की करेंसी दीनार है एक दीनार 2.6 अमेरिकी डोलर के बराबर होती है बहरीन में कई बहुराष्टे कमपनियों के साथ साथ एक विविद अर्थववस्ता है बहरीन की अर्थववस्ता का बड़ा हिस्सा तेल और पेंट्रोलियम उत्पादन पर निर्बर करता है बहरीन के अन्या उद्दोग धंदों में ऐलमूनियम गलाने लोहे की गोली बराने उर्वरक उत्पादन इसलामी और आफसोर बैंकिंग बीमा जाजों की मरमत और परियतन सामिल है गिर्शी केवल बहरीन की अर्थववस्ता का लगबग एक परसेंट का परतिनी जित्व करता है बहरीन का राज्य धरम इसलाम है और अधिकांस बहरीनी नागरिक मुसल्मान है जिसमें सिया मुसल्मानों की संख्या सबसे अधिक है बहरीन में एक इसाई समुदाई भी है 2010 की जन गन्ना के अनुसार गैर मुसलिम बहरीन निवासों की जन संख्या 3,70,000 के आसपास थी जिन में अधिकतर इसाई हैं जिसके बाद हिंदू, बुद, यहुदी, धरम के लोग निवास करते हैं और बहरीन की राजबासाई अर्भी और अंग्रेजी हैं बहरीन और सौधी अरब को जोड़ने वाला 26 किलो मिटर लंबा पुल, राजा फत्य काजवे है, जो इन दोनों देसों को जोड़ता है बहरीन में एक परसिद मोस्कुट वरक्स है, जिसे ट्री ओफ लाई भी कहा जाता है, जो 400 वर्स पुराना है और बहरीन के रेगिस्तान में यह अकेला वरक्स है, इस वरक्स का जल स्रोत ग्यात नहीं है इसी वज़े से यह परियाटकों को अपनी और आकरसित करता है बहरीन सबसे ज़्यादा गरम देसों की सूची में होने के कारण भी जाना जाता है यहां का तापमान 45 डिगरी सेल्शस तक पहुँच जाता है यदि आदरता के साथ सपष्ट तापमान की गणना की जाए तो यह 50 डिगरी के बराबर हो सकता है बहरीन किलो को यूनेस को द्वारा 20 धरोहर में सामिल किया गया है आपको जानकर हैरानी होगी की बहरीन की राजदानी से 3 गंटे की दूरी पर ग्रीन वीच मीन टाइम है आपको जानकर हैरानी होगी की बहरीन की केवल 5% समुदरी तफ ही आम जनता के लिए खुला है बाकी की तट रेखा पर पिछले 20 सालों से 70 रूड परिवार ने कबज़ा किया हुआ है जो जादा अमीर होते हैं वे ही समुदरी तट का आनंद ले सकते हैं क्योंकि जादातर समुदरी तट को अमीर लोगों ने खरीद लिया है तो दोस्तो बस आज की वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सेयर कीज़े और ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को भी सबस्क्राइब कर लीज़े धन्यवाद दोस्तो